नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कशंस करने वाले हैं विकास के सिद्धांत से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट 2 के बारे में। लास्ट क्लासेस में हमने प्रैक्टिस सेट 1 कवर कर लिए थे, जिसमें हमने 13 क्वेश्चनों को Solve किया था। आज हम नेक्स्ट इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए 14 से स्टार्ट करेंगे और देखते हैं कि क्वेश्चन आपसे किस तरीके से पूछे जा रहे हैं UPTET में। तो चलिए देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन आपके लिए क्या है। निम्नलिखित में से कौन बालक के विकास को प्रभावित करने वाले बाह्य कारक है? देखिए, जो डेवलपमेंट है, बालक के डेवलपमेंट को प्रभावित करने वाले बाह्य कारक कौन से होते हैं? तो आर्थिक स्थिति, बिल्कुल सही बात है, जो आर्थिक स्थिति है वो बालक के विकास को प्रभावित करते हैं। मान लीजिए कि कोई बच्चा गरीब है और कोई बच्चा जो है मतलब जिसका फाइनेंशियली कंडीशन वीक है, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो फाइनेंशियली स्ट्रांग होते हैं, तो वो अच्छे स्कूल्स में, अच्छे टीचर से, अच्छे कोचिंग सेंटर में स्टडी कर सकते हैं। बट जो बच्चे, अ, मतलब थोड़ा फाइनेंशियली वीक होते हैं, उन बच्चों को स्टडी करने के लिए अच्छी फैसिलिटी, अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं मिल पाते हैं, तो इस वजह से उस बच्चे के जो डेवलपमेंट है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं। तो ये भी एक बाह्य कारक है। दूसरा है सामाजिक स्थिति, यानी कि सोशल जो स्ट्रक्चर है, जैसे मान लीजिए जो बच्चे समाज के ज़्यादा संपर्क में रहते हैं उसका भी डेवलपमेंट बहुत अधिक होता है। और जीवन की घटनाएं, मान लीजिए कि कुछ बच्चे होते हैं जिनकी लाइफ में बहुत सारे क्राइसिस होते हैं जिसकी वजह से उनका डेवलपमेंट सही तरीके से नहीं हो पाते, और ये तीनों जो कारक है ये बाह्य कारक है जो बच्चे के डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं। तो ए और बी नहीं हो सकते, ए और सी भी नहीं हो सकते, और बी और सी भी नहीं हो सकते। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ये सभी, यानी कि ये सारे के सारे जो फैक्टर हैं वो कहीं ना कहीं एक्सटर्नल फैक्टर है, बाह्य कारक है किसी भी बच्चे के डेवलपमेंट को प्रभावित करने के लिए। I hope आपको 14 क्वेश्चन क्लियर हो पाया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 15 क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो देखिए 15 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका विकास अधिक होगा? आप ये बताइए इस क्वेश्चन में कि किसका विकास सबसे अधिक होगा। ऑप्शन फर्स्ट है शारीरिक रूप से विकलांग बालक का, ऑप्शन सेकंड है सामाजिक आर्थिक रूप से संपन्न बालक का, ऑप्शन थर्ड है आर्थिक रूप से संपन्न बालक का, और ऑप्शन फोर्थ है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अगर इस क्वेश्चन को आप देखेंगे तो शारीरिक रूप से विकलांग बालक का भी डेवलपमेंट होता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं होता। सामाजिक आर्थिक रूप से संपन्न बालक का भी डेवलपमेंट होता है और आर्थिक रूप से संपन्न बालक का भी डेवलपमेंट होता है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, तो ऑप्शन नहीं हो सकता। जो आर्थिक रूप से संपन्न बालक है और इसमें सेकंड ऑप्शन है सामाजिक आर्थिक रूप से, तो देखिए जो बच्चा फाइनेंशियली स्ट्रांग है उस बच्चे का तो डेवलपमेंट होता है, बट वो बच्चा अगर समाज के संपर्क में ज्यादा नहीं जाता तो उसका कहीं ना कहीं डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट वीक हो जाता है। तो इसीलिए ये ऑप्शन उतना बेस्ट नहीं है। और फर्स्ट ऑप्शन है शारीरिक रूप से विकलांग बालक, यानी जो बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग है वो ज्यादातर एरिया में जा नहीं पाता है, तो जितना ज्यादा वो एरिया में जा नहीं पाएगा उतना ही, जितना कम वो समाज में जा पाएगा उतना ही उसका डेवलपमेंट कम हो पाएगा। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये भी डेवलपमेंट इसमें भी बहुत कम होता है। अगर हम इन चारों ऑप्शनों में बेस्ट ऑप्शन पर बात करें तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा कि जो बच्चा सामाजिक और आर्थिक रूप से संपन्न होगा, यानी कि एक तो वो फाइनेंशियली स्ट्रांग भी होगा तो वो ज्यादा लोगों के संपर्क में रहेगा, और जब वो ज्यादा लोगों के संपर्क में यानी समाज के संपर्क में रहेगा तो उसका डेवलपमेंट भी कहीं ना कहीं सबसे अधिक होगा। इसीलिए आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से, में से किसका विकास अधिक होगा, तो अधिक होगा सेकंड ऑप्शन का, सामाजिक आर्थिक रूप से संपन्न बालक का। I hope आप 15 क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम 16 क्वेश्चंस और देखते हैं कि 16 क्वेश्चंस में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो देखिए 16 क्वेश्चंस में आपसे पूछा जा रहा है bal vikas के विभिन्न आयामों की जानकारी शिक्षकों के लिए क्यों आवश्यक है।
यानी कि जो आप बाल विकास यानी child development के जो भी क्षेत्र या आयाम पढ़ते हैं, इनकी जानकारी शिक्षक को क्यों होनी चाहिए, इसका क्या इफेक्ट है, या ये जो शिक्षक जो ये बाल विकास से रिलेटेड अलग-अलग आयामों के बारे में जानकारी ले रहे हैं ये क्यों आवश्यक है। तो ऑप्शन एक है बालक की समस्याओं का निदान करने के लिए। बिल्कुल सही बात है, जब आप बालक की समस्या को जानेंगे तभी आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। ऑप्शन बी है बालक के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि अपनाने के लिए। मान लीजिए आपके सामने जो बालक है और वो कहीं उससे प्रॉब्लम हो रही है और आप इन सब चीज़ों को जानते हैं तो आप उसके लिए उपयुक्त जो टीचिंग मेथड है वो अपना सके, कि आपको ये पता चल पाएगा कि इस बालक में ये प्रॉब्लम है तो इसके साथ मुझे किस तरीके के व्यवहार करने चाहिए। तो बी ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। और ऑप्शन नंबर सी है बालक के लिए उपयुक्त शैक्षिक वातावरण के निर्माण के लिए। मान लीजिए कि बालक है आपके सामने, वो कुछ समस्याओं का सामना कर रहे हैं, तो आप उस बच्चे के लिए बेस्ट शैक्षिक वातावरण बना सके, तो इस चीज को आप तभी कर पाएंगे जब आपको बाल विकास से रिलेटेड अलग-अलग आयाम पता होंगे। तो कहीं ना कहीं ए, बी और सी तीनों ऑप्शन आपके सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। केवल ए भी नहीं हो सकता, केवल सी भी नहीं हो सकता और केवल बी भी नहीं हो सकता। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number four. I hope आप सिक्सटीन क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे कि बाल विकास के विभिन्न आयामों की जानकारी शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है। आप ये सारी जानकारी इसीलिए आवश्यक है आपके लिए कि आप उस बच्चे के लिए उचित वातावरण बना सकें। चलिए स्टूडेंट्स 17 क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 17 क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो देखिए 17 क्वेश्चन में पूछा गया कि बाल मनोविज्ञान का अध्ययन निम्नलिखित में से किसके लिए सर्वाधिक आवश्यक है। यानी कि आप जो बाल मनोविज्ञान का अध्ययन कर रहे हैं ये सब सर्वाधिक उपयोगी किसके लिए है, ये बताना है आपको। तो ऑप्शन फर्स्ट है माध्यमिक शिक्षक के लिए, ऑप्शन सेकंड है विश्वविद्यालय के शिक्षक के लिए, ऑप्शन थर्ड है प्राथमिक शिक्षक के लिए, ऑप्शन फोर्थ है उपयुक्त सभी के लिए। तो देखिए अगर आप ऑप्शन फर्स्ट में जाते हैं माध्यमिक शिक्षक के लिए तो हो सकता है ऑप्शन सेकंड है विश्वविद्यालय के शिक्षक के लिए। तो आप बाल मनोविज्ञान पढ़ते हैं, देखिए आप बाल मनोविज्ञान पढ़ते हैं और आपको पता है बाल मनोविज्ञान में हम जन्म से लेकर यानी कि शैशवावस्था से लेकर हम किशोरावस्था तक 18 इयर्स तक स्टडी करते हैं, किशोरावस्था के बाद नहीं करते। तो जो विश्वविद्यालय में जो टीचर होते हैं और विश्वविद्यालय के जो टीचर होते हैं जिन बच्चों के साथ डील करने वाले होते हैं ये ज़्यादातर बच्चे वयस्क अवस्था में होते हैं, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सेकंड नहीं हो सकता। अगर ऑप्शन नंबर सेकंड नहीं हो सकता तो उपयुक्त सभी भी नहीं हो सकते, तो दोनों ऑप्शन कट गए। अब माध्यमिक शिक्षक के लिए, प्राथमिक शिक्षक के लिए, तो देखिए आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं वो प्राथमिक शिक्षक के लिए है, ठीक। और दूसरी बात यह है कि जो माध्यमिक शिक्षक के लिए अगर आप स्टडी करते हैं तो माध्यमिक शिक्षक के लिए जो टीचर होते हैं, जो माध्यमिक स्कूलों में जो अध्यापक होते हैं, वो थोड़े से बड़े बच्चों के साथ डील करते हैं और बड़े बच्चे जो है वो अपनी प्रॉब्लम्स को टीचर तक बता सकते हैं। बट आप जिन बच्चों से डील करने वाले हो बहुत ही छोटे बच्चे होते हैं, उनकी मानसिक क्षमता इतनी सक्षम नहीं है कि वो अपनी सारी प्रॉब्लम आपके साथ शेयर कर पाए। तो इसीलिए बाल मनोविज्ञान का अध्ययन जो है आप किसके लिए करते हैं, सबसे ज़्यादा उपयोगी है प्राथमिक शिक्षक के लिए। I hope आप पॉइंट को समझ पाए होंगे। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्राथमिक शिक्षक, क्योंकि माध्यमिक शिक्षक और प्राथमिक शिक्षक में सबसे ज्यादा बेस्ट आपके लिए प्राथमिक शिक्षक है, क्योंकि आप भी प्राथमिक शिक्षक वन टू फिफ्थ के लिए आवेदन कर रहे हैं। तो इसीलिए आपका सेवनटीन क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एटीन क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है। एटीन क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों में औसत से अधिक वृद्धि होती है वे शारीरिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास में भी काफी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। यानी बाल विकास में का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों में औसत से अधिक वृद्धि होती है उनका शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास भी काफी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है परस्पर संबंध का सिद्धांत, ऑप्शन सेकंड है विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत, ऑप्शन थर्ड है एकीकरण का सिद्धांत और ऑप्शन फोर्थ है विकास की दिशा का सिद्धांत। तो देखिए बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों में औसत से अधिक वृद्धि होती है, यानी कि एवरेज से ज्यादा वृद्धि होती है, उनकी शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास में भी वे काफी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं देखिए ये विकास की दिशा के सिद्धांत से रिलेशन इसका नहीं है, एकीकरण के सिद्धांत से भी इसका रिलेशन नहीं है, क्योंकि एकीकरण में हम पढ़ते हैं कि उसका एक पक्ष जो है वो दूसरे पक्ष के साथ रिलेट करता है, ठीक। और विकास के क्रम की एक रूपता नहीं है कि इसमें विकास जो है एक ही रूप में हो रहे हैं, तो ये भी नहीं हो सकता। इसका मतलब ये है कि ये परस्पर संबंध का सिद्धांत है, यानी कि विकास का परस्पर संबंध का सिद्धांत, जिसे हम अंतः संबंध का सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक। और अंतः संबंध के सिद्धांत को हम इंग्लिश में बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन। तो देखिए अगर आपकी औसत से अधिक वृद्धि हो, यानी कि आपका फिजिकल डेवलपमेंट हो, तो फिजिकल डेवलपमेंट के साथ साथ आपका सामाजिक, सोशल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट भी काफी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं शारीरिक विकास सामाजिक विकास के साथ भी संबंधित है और संवेगात्मक विकास के साथ भी, इसीलिए इसको हम बोलते हैं अंतः संबंध का सिद्धांत। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा परस्पर संबंध का सिद्धांत। आई होप आप क्वेश्चन को समझ पाए होंगे और इसके आंसर को भी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए हैं, निम्नलिखित कथनों में से मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। देखिए यहाँ पर जो कथन दिए गए हैं उसमें मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताने हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपके लिए है सामान्य से सामान्य की ओर। तो मुझे लगता है कि आपने मानव विकास से रिलेटेड जो भी सिद्धांत पढ़े हैं उसमें कभी भी आपने सामान्य से सामान्य की ओर नहीं पढ़े होंगे। दूसरा आपके लिए है सामान्य से विशिष्ट की ओर, ये तो आपने पढ़े हैं। लेकिन थर्ड ऑप्शन है विशिष्ट से सामान्य की ओर, ये भी आपने नहीं पढ़े होंगे। और विशिष्ट से विशिष्ट की ओर, ये भी आपने नहीं पढ़े होंगे। तो इसका मतलब निम्नलिखित कथनों में से मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है, तो आपने पढ़े हैं सामान्य से विशिष्ट की ओर का सिद्धांत। तो इसीलिए इस नाइनटीन क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन क्या है। तो बीसवां क्वेश्चन आपके लिए है, बाल विकास का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत ये बताता है कि बालक सबसे पहले अपने सिर और भुजाओं की गति पर नियंत्रण करना सीखता है और उसके बाद फिर वो अपने पैरों पर। तो देखिए आपने प, आपको पता होगा कि मैंने आपको विकास की दिशा का सिद्धांत पढ़ाया हुआ है, जिसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है सेफेलोकोडल जिसे हम मस्तकाधोमुखी बोलते हैं और दूसरा होता है प्रॉक्सीमोडेस्टल का सिद्धांत। तो इसका मतलब पर आपसे पूछा गया कि बालक सबसे पहले अपने सिर और भुजा की गति पर नियंत्रण करना सीखता है, उसके बाद फिर अपने पैरों पर। इसका मतलब विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत ये नहीं हो सकता, परस्पर संबंध का सिद्धांत ये भी नहीं हो सकता, विकास की दिशा का सिद्धांत और एकीकरण का सिद्धांत भी नहीं हो सकता। इसका मतलब ये जो है आपके सेफेलोकॉडल की बात कर रहे हैं, यानी मस्तकाधोमुखी, जिसमें विकास सिर से पैर की ओर होता है और ये विकास की दिशा का एक सिद्धांत है। आई होप आप समझ पाए होंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर नंबर थर्ड होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, विकास के सिद्धांत हम टॉपिक को इसीलिए कवर किए हैं ताकि आप समझ पाए कि विकास के सिद्धांत हमें क्यों पढ़ने हैं और हम इस टॉपिक को क्यों पढ़ रहे हैं, इसके पीछे का रीजन क्या है। अब जो एग्जामिनर है इस पर बेस्ड किस तरीके से प्रश्न बनाते हैं वो भी आपने देख लिए होंगे। ये भी आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं UPTET से रिलेटेड, इसीलिए मैं आपके सामने लेकर आया हूं ताकि आप जो विकास के सिद्धांत को पढ़े तो आपको समझ आए कि आप जो ये सिद्धांत पढ़ रहे हैं इसका कहीं ना कहीं क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं और किस तरीके से पूछे जाते हैं।
आई होप आपको ये टेक्निक भी अच्छा लगा होगा कि आप सबसे पहले कंटेंट को कवर करें, उसके बाद उस पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट करें ताकि आपको उसका कॉन्फिडेंस मिल पाए। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 21 क्वेश्चन आपके लिए क्या बताता है। तो देखिए 21 क्वेश्चन में है कि बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि एक बालक पहले पूरे हाथों को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीखता है। यानी क्वेश्चन पर देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन घुमाया इन्होंने कि बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ और उंगली दोनों को एक साथ चलाना सीखता है। तो ये परस्पर संबंध का सिद्धांत है या सामाजिक अधिगम का सिद्धांत है, एकीकरण का सिद्धांत है या निरंतरता का सिद्धांत है। तो आप समझ पाए होंगे कि सबसे पहले आप हाथ, पूरा हाथ हिलाएंगे, उसके बाद आप सिर्फ उंगलियों को हिलाएंगे और उसके बाद हाथ और उंगली दोनों को एक साथ हिलाएंगे। तो कहीं ना कहीं आपको पता चला होगा कि बालक सबसे पहले क्या करते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं सबसे पहले वो पेट के बल खिसकते हैं, फिर वो घिसटना शुरू करते हैं और उसके बाद वो चलना शुरू करते हैं। तो ये जो विकास है ये क्रम में होता है और इसमें आपस में संबंध होता है। ऐसा नहीं है कि बच्चा हुआ और वो सबसे पहले चलना शुरू करेगा, नहीं, सबसे पहले वो छोटे-छोटे वर्ड्स को बोलता है, ठीक, फिर वो धीरे-धीरे वर्ड को, दो चार शब्दों को एक साथ बोलना शुरू करता है और धीरे-धीरे वो पूरे वाक्य को बोलता है। तो विकास जो है एक के बाद एक होता है, इसका मतलब उसमें परस्पर संबंध होते हैं। सामाजिक अधिगम सिद्धांत आपने कभी पढ़े नहीं होंगे, ठीक, एकीकरण का सिद्धांत होता है बट इसका इस क्वेश्चन के साथ कोई मेल नहीं खाता। और निरंतरता का सिद्धांत ये आपको पता है कि विकास निरंतरता का सिद्धांत का पालन करता है, बट ये इस तरीके के क्वेश्चन में नहीं होंगे। तो इसका मतलब ये जो पॉइंट आपसे पूछे गए हैं ये परस्पर संबंध के सिद्धांत को व्यक्त करता है कि किस तरीके से व्यक्ति सबसे पहले छोटी चीजों को सीखता है, फिर धीरे-धीरे उससे रिलेट करके आगे की चीजों को सीखता है। तो इसका मतलब ये परस्पर संबंध होते हैं, वो एकदम से कोई भी चीज को सबसे पहली बार में नहीं सीखता। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ आया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 22 क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। तो देखिए 22 क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि विकास के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। देखिए डेवलपमेंट से रिलेटेड कौन से कथन इसमें आपको असत्य दिख रहे हैं वो आपको बताने हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है कि विकास की प्रक्रिया एक निश्चित दिशा में होती है। तो आपको पता है कि विकास की प्रक्रिया एक निश्चित दिशा में होती है, बिल्कुल सही बात है। वृद्धि और विकास की क्रिया वंशानुक्रम और वातावरण का संयुक्त परिणाम है। ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप जानते हैं कि वृद्धि और विकास जो है वो वंशानुक्रम और वातावरण का एक संयुक्त परिणाम है। थर्ड ऑप्शन है किसी बच्चे में वृद्धि और विकास की गति को ध्यान में रखकर उसके आगे बढ़ने की दिशा और स्वरूप के बारे में भविष्यवाणी नहीं की जा सकती। और ऑप्शन नंबर फोर्थ है विकास हमेशा सामान्य से विशेष की ओर चलता है। तो ये बात सही है कि विकास हमेशा सामान्य से विशिष्ट, यानी कि सबसे पहले व्यक्ति सामान्य चीजें सीखता है और उसके बाद उससे रिलेटेड विशेष चीजों को सीखता है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर फोर्थ विकास की प्रक्रिया एक निश्चित दिशा में होती है, ये भी बात सही है कि जो विकास है वो एक निश्चित दिशा में होती है। ऑप्शन नंबर सेकंड है वृद्धि और विकास की क्रिया वंशानुक्रम और वातावरण का संयुक्त परिणाम है, ये भी बात सही है। लेकिन किसी बच्चे में वृद्धि और विकास की गति को ध्यान में रखकर उसके आगे बढ़ने की दिशा और स्वरूप के बारे में भविष्यवाणी नहीं की जा सकती, ये बात बिल्कुल गलत है। आप भविष्यवाणी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप किसी बच्चे की ग्रोथ और उसके डेवलपमेंट की गति को ध्यान से देखेंगे, यानी कि उस पर ध्यान रखेंगे, तो उस बच्चे की बढ़, आगे बढ़ने की दिशा और वो भविष्य में क्या बनेगा इस चीज के बारे में आप भविष्यवाणी कर सकते हैं, लेकिन वो एक दिन दो दिन में नहीं कर सकते। आपको उस बच्चे पर ध्यान रखना होगा। मान लीजिए कि आप कक्षा में पढ़ा रहे हैं और कोई बच्चा आपकी कक्षा में है जो बहुत प्रतिभाशाली है, तो आप उस बच्चे को देखकर ये बता सकते हैं कि ये बच्चा, ये बच्चा अपने आने वाले जीवन में कहाँ तक जा सकता है अगर इसको सही तरीके से गाइडेंस मिल पाए तो इस बच्चे का डेवलपमेंट कहाँ तक हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज आप समझ सकते हैं। तो इसका मतलब आप भविष्यवाणी कर सकते हैं कि इस बच्चे में कितनी काबिलियत है। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया कि विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो सत्य नहीं है आपका ये कथन, क्योंकि यहाँ पर बताया कि भविष्यवाणी नहीं की जा सकती, हालांकि भविष्यवाणी की जा सकती है। तो स्टूडेंट्स इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं वो आपके CTET लेवल में पूछे जाते हैं और ये CTET का ही कोई प्रश्न है जो इस तरीके से पूछे गए थे। ठीक है, तो मैंने आपके सामने वही प्रश्न रखे हैं जो एग्जाम्स में अभी तक पूछे गए हैं। I hope आपने इस क्वेश्चन को भी समझ लिया होगा। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं थर्टीन क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। तो देखिए, बाल विकास के विभिन्न सिद्धांतों के आधार पर निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है, यानी कि इसमें से आपने जो बाल विकास के अलग अलग सिद्धांत पढ़े हैं उसके आधार पर आपको बताने कि कौन से कथन सत्य हैं। तो विकास की प्रक्रिया क्रमबद्ध रूप से आगे बढ़ती है, बात बिल्कुल सही है कि विकास की प्रक्रिया एक क्रम में आगे बढ़ती है। सबसे पहले आपका एक विकास होता है, उसके बाद उससे रिलेटेड दूसरा होता है, और उस तरीके से धीरे धीरे आप आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट ऑप्शन है विकास धीरे धीरे एवं निश्चित समय पर होता है, ये भी बात सही है कि जो विकास है वो बिल्कुल धीरे धीरे होती है और एक निश्चित समय में होता है। ये नहीं कि आपके समय से पहले हो जाए। जब आप जिस फील्ड में जितना ज़्यादा वक्त देते हैं आपका जो विकास है उस फील्ड में उतना ही अधिक होता है, बट एकदम से अचानक नहीं होता कभी भी विकास। विकास हमेशा धीरे धीरे होते हैं। और एक ही जाति विशेष के सभी सदस्यों में विकास की कुछ समान विशेषताएं दिखा, दिखाई पड़ती है। इसका मतलब भी बिल्कुल सही है कि एक ही जाति विशेष में, मान लीजिए कि मनुष्य के जो सभी सदस्य होते हैं उसमें विकास की कुछ समान विशेषताएं, यानी कि मनुष्य का जो डेवलपमेंट है वो मान लीजिए एक समान विशेषताओं में दिखाई पड़ता है कि सबसे पहले मनुष्य के सिर से पैर का विकास होता है और ये हर एक मनुष्य में सेम टाइप में होता है। ऐसा नहीं है कि किसी में सिर से पैर का होता है और किसी में पैर से सिर का। तो बात बिल्कुल सही है, ए बी सी तीनों ऑप्शन आपके सही होंगे। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का केवल ए भी नहीं होगा, केवल बी भी नहीं होगा और ए एवं सी नहीं होंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फोर, ये सभी। I hope आप इस क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे कि क्वेश्चंस का लेवल किस तरीके से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। तो देखिए ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में पूछा गया है कि बाल विकास का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि बालक का विकास उनकी व्यक्तित्वता के अनुरूप होता है। यानी कि आपने जो बाल विकास से रिलेटेड सिद्धांत पढ़े हैं उसमें से आपको बताने कि कौन सा व्यक्तिकता के अनुरूप होता है। तो ऑप्शन फर्स्ट है व्यक्तिक अंतर का सिद्धांत, ऑप्शन सेकंड है निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन फोर्थ है विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत और ऑप्शन फोर है परस्पर संबंध का सिद्धांत। तो देखिए व्यक्तिकता का मतलब होता है कि हर एक बच्चे में व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती हैं और ये बाल विकास का एक सिद्धांत है। तो आपने जाना होगा इस क्वेश्चन को कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिक अंतर का सिद्धांत, जो मैंने आपको विकास के सिद्धांत में कवर कराए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत अंतर का सिद्धांत, मतलब हर एक व्यक्ति में व्यक्तिगत विभिन्नताएं, कुछ ना कुछ भिन्नताएं अवश्य पाई जाती हैं। I hope आपने ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन को भी कवर कर लिया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि बालक के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक है कि उसके डैश की जानकारी शिक्षक को हो। देखिए अगर आप बालक के व्यक्तित्व यानी कि बालक के पर्सनैलिटी का सर्वांगीण विकास चाहते हैं आप, तो उसके लिए आपको क्या आवश्यक है? एज अ टीचर आपको क्या जानना चाहिए? उसके मित्रों को जानना चाहिए या उसके व्यवहार को जानना चाहिए या फिर उसके ज्ञान को जानना चाहिए कक्षा के साथियों को? तो आपको पता है मित्रों के बारे में तो आप नहीं जानेंगे और ना ही कक्षा के साथियों के बारे में जानेंगे। अब कंफ्यूजन हो सकता है कि आप व्यवहार और ज्ञान पर जाएं।
बट एज अ टीचर आप जो psychology पढ़ते हैं, यानी मनोविज्ञान पढ़ते हैं, तो मनोविज्ञान का मतलब ही होता है व्यवहार का विज्ञान, ठीक। तो इसका मतलब आप एज अ टीचर उस बच्चे के व्यवहार के बारे में जानना पसंद करेंगे, उसके नॉलेज के बारे में जानना पसंद नहीं करेंगे। जब आप उसके व्यवहार के बारे में जानेंगे तभी आप उसका सर्वांगीण विकास कर पाएंगे। क्योंकि मान लीजिए आप उस बच्चे के व्यवहार को जानते हैं, हो सकता है कि उस बच्चे में गुस्सा बहुत ज़्यादा हो तो वो बच्चा लड़ाई झगड़े ज़्यादा करे, तो आप उसके व्यवहार को जानते हैं तो उस बच्चे पर आप ध्यान रखेंगे, उस बच्चे को आप समझाएंगे, उसको अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाएंगे ताकि उस बच्चे के जो व्यवहार है उसमें परिवर्तन आए। और जब आप उस बच्चे के व्यवहार में परिवर्तन ला पाएंगे तो उस बच्चे का डेवलपमेंट हो जाएगा। इसीलिए 25 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि एज अ टीचर आपको उसके व्यवहार की जानकारी होना आवश्यक है। I hope आपने 25 क्वेश्चन को भी कवर कर लिया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं 26, और देखते हैं इसमें क्या पूछे गए हैं। तो बाल विकास के सिद्धांतों का ज्ञान अध्यापक को ऐसी उपयुक्त डैश परिस्थितियों तथा विकास वातावरण के निर्माण में सहयोग दे सकता है जिससे बालकों का अधिक से अधिक पूर्ण एवं सर्वांगीण विकास हो सके। तो देखिए बाल विकास के सिद्धांतों का, यानी कि जो आप बाल विकास के सिद्धांत इस चैप्टर में पढ़े हैं, इसका ज्ञान अध्यापक को, यानी कि इसका ज्ञान आपको क्यों हो, इसके लिए क्या उपयुक्त है। तो उपयुक्त क्या उसकी आर्थिक स्थिति का पता हो जिससे बालक का अधिक से अधिक पूर्ण एवं सर्वांगीण विकास हो सके, यानी आर्थिक से कोई मतलब नहीं होता। दूसरा यह है कि सामाजिक, थर्ड है शिक्षण अधिगम और फोर्थ है व्यक्तिक अधिगम। तो देखिए बाल विकास के जो आप सिद्धांत पढ़कर आए हैं, ये जो सिद्धांतों का ज्ञान अध्यापक को ऐसी उपयुक्त परिस्थितियों यानी शिक्षण अधिगम परिस्थितियों तथा विकास वातावरण का निर्माण में सहयोग दे सकता है जिससे बालक का अधिक से अधिक पूर्ण एवं सर्वांगीण विकास हो। क्योंकि आर्थिक से भी मतलब नहीं है, सामाजिक से भी मतलब नहीं है और व्यक्तिक अधिगम से भी मतलब नहीं है। आप शिक्षण अधिगम के साथ आपका मतलब है, क्योंकि आप शिक्षण अधिगम के दौरान आप बाल विकास के इन सिद्धांतों को पढ़ रहे हैं और इससे आपको फायदा ये होगा कि आप बालक को अधिक से अधिक संपूर्ण एवं सर्वांगीण विकास कर पाएं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शिक्षण अधिगम। I hope आपने 26 क्वेश्चंस को भी अच्छे से समझ लिया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट 27 क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि 27 क्वेश्चन में आपके लिए क्या पूछे जा रहे हैं। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 27 क्वेश्चन में आपसे क्या पूछे गए हैं। तो देखिए 27 क्वेश्चन में पूछे गए हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांतों से संबंधित नहीं है, यानी कि इसमें से कौन सा सिद्धांत नहीं है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन है निरंतरता का सिद्धांत, ये जानते हैं आप पढ़कर आए हैं। वर्गीकरण का सिद्धांत सेकंड है, थर्ड है समन्वय का सिद्धांत और फोर्थ है व्यक्तिकता का सिद्धांत। तो इसमें से आप निरंतरता का सिद्धांत पढ़कर आए हैं, ठीक। इसमें आप समन्वय, समन्वय का मतलब होता है एक के बाद दूसरा, यानी कि एक के साथ दूसरे का रिलेशन होता है। इसका मतलब यह है कि ये एकीकरण का सिद्धांत है। और व्यक्तिकता का सिद्धांत मतलब हर एक बच्चे में कोई ना कोई चेंजेस अवश्य होते हैं, तो ये विकास के व्यक्तिकता का सिद्धांत है। यानी तीनों सिद्धांत आप पढ़कर आए हैं और यहाँ से आपसे पूछा गया है कि सिद्धांत कौन से संबंधित नहीं है। तो इसका मतलब आपने कभी भी वर्गीकरण का सिद्धांत नहीं पढ़ा होगा विकास में कि विकास के वर्गीकरण का सिद्धांत कौन से हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी आंसर। और ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स UPTET 2016 में पूछे गए हैं आपसे, तो आप समझ पाए होंगे कि निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांतों से संबंधित नहीं है और तीन सिद्धांत आपके सामने दिए हुए हैं जो आप पढ़कर आए हैं, बट एक सिद्धांत आपको आपने नहीं पढ़ा होगा और वो है वर्गीकरण का सिद्धांत। और आप समझ सकते हैं कि विकास में आप वर्गीकरण कभी नहीं करेंगे, इसका मतलब इस प्रकार का कोई सिद्धांत नहीं है।
तो आप समझ पाए होंगे कि एग्जामिनर किस तरीके से आपका लेवल चेक कर रहे हैं कि आपने यदि विकास के सारे सिद्धांत पढ़े होंगे तभी आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे सकते हैं। तो आप समझ पा रहे हैं कि क्वेश्चनों का लेवल क्या है। यहाँ पर रट्टे मारने से कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, आपको कंटेंट को अच्छे से कवर करना होगा जिससे आप मैक्सिमम मार्क्स गेन कर सकते हैं। आई होप आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन आपके इस सीरीज का कवर करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए हैं और ये लास्ट क्वेश्चन आपके विकास के सिद्धांत से रिलेटेड और ये आपके 2017 में पूछे गए हैं, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो देखिए विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है? अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, ऑप्शन सेकंड है निरंतर विकास का सिद्धांत, ऑप्शन थर्ड है परस्पर संबंध का सिद्धांत और ऑप्शन थर्ड है फोर्थ है समान प्रतिमान का सिद्धांत। तो देखिए निरंतर विकास का सिद्धांत आप पढ़कर आए हैं, परस्पर संबंध का सिद्धांत भी आप पढ़कर आए हैं और समान प्रतिमान मतलब कुछ एक रूपता आप देखते हैं, यानी एक रूपता सब पढ़कर आए हैं, एक रूपता का सिद्धांत। और यहाँ पर उन्होंने बताया समान प्रतिमान, प्रतिमान का मतलब ही होता है रूप और समान का मतलब एक ही रूप। तो एक रूपता के सिद्धांत को भी आपने पढ़ा है, परस्पर संबंध का सिद्धांत भी आपने पढ़ा है और निरंतर विकास का सिद्धांत। और यहाँ से आपसे पूछा गया निम्नलिखित में से कौन से विकास के सिद्धांत नहीं है। तो क्वेश्चंस का लेवल आप समझ पाएंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत। आपने कभी नहीं पढ़ा होगा सिद्धांत को। तो ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्या होते हैं कि ये टफ क्वेश्चनों में आते हैं। देखिए आपने जो विकास के दो चार सिद्धांत अगर पढ़े हैं तो आप सीधे सीधे चार ऑप्शनों में देखकर पता लगा सकते हैं कि हाँ इस सिद्धांत को हमने पढ़े हैं। बट क्वेश्चन का लेवल किस तरीके से बनाया एग्जामिनर ने कि आप सभी सिद्धांत अगर पढ़े हैं तो आप चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन पहचान पाएंगे और एक ऑप्शन आपने नहीं पढ़ा होगा और वही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से टफ क्वेश्चंस एग्जामिनर आपके लिए बनाते हैं और इन्हीं टफ क्वेश्चनों का आंसर आप तभी दे सकते हैं जब आप कंटेंट वाइज क्वेश्चनों को कवर करते हैं। आई होप आपको ये मेरा तरीका समझ आया होगा और इस क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। तो मैंने आपको किस तरीके से विकास के सिद्धांत कवर कराए हैं उसको ध्यान से पढ़िए, उसको समझिए और फिर प्रैक्टिस सेट लगाइए तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि आपके नंबर किस तरीके से आएंगे। ठीक, तो इस चैप्टर से रिलेटेड आपके एक से दो प्रश्न हर पेपर में पूछे जाते हैं जो मैंने कवर करने की कोशिश किए हैं और अगर आप इनको कवर कर लेते हैं तो आपके इजीली एक से दो नंबर इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे उनको आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। आई होप आप समझ पाए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वे भी इसका लाभ ले सके। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय।